अगले दिन बीरबल अकबर की तीसरी पहेली का जवाब देने के लिए अकबर के महल पहुँचे। अकबर भी अपनी तीसरी पहेली के साथ तैयार थे। उन्होंने बीरबल से कहा कि आज के प्रश्न का उत्तर देना उनके लिए आसान नहीं होगा। इस पहेली में प्रश्नों के समूह में त्रिभुज शामिल होंगे। आइए जानते हैं तीसरी पहेली क्या है। पहेली तीन, कागज को मोड़कर त्रिभुज के बारे में जानकारी प्राप्त करना। अकबर ने बीरबल से पूछा, आप एक कागज के माध्यम से किसी समकोण त्रिभुज का मध्य बिंदु कैसे ज्ञात करेंगे? बीरबल ने एक कागज को किसी समकोण त्रिभुज ए बी सी के आकार में मोड़ना शुरू किया। फिर एक कर्ण ए बी के मध्य बिंदु डी को खोजने के लिए कागज को इस प्रकार मोड़ते हैं और फिर मध्य बिंदु डी से सी तक एक रेखा बनाते हैं। अकबर ने पूछा, आप कैसे कह सकते हैं कि बिंदु डी किसी समकोण त्रिभुज का मध्य बिंदु है? बीरबल ने यह सिद्ध करने के लिए कागज को मोड़ा कि डीई सीबी का लंबवत समद्विभाजक है। लंबवत समद्विभाजक पर सभी बिंदु खंड के अंतिम बिंदुओं से समान दूरी पर होते हैं। डी समद्विभाजक पर है, इसलिए सी और बी दोनों डी से समान दूरी पर हैं। अतः AD is equal to BD is equal to CD. एक समद्विबाहु त्रिभुज के आधार कोणों के बारे में आप क्या बताएँगे? अकबर ने पूछा। बीरबल ने एक समद्विबाहु त्रिभुज ABC बनाया जिसमें AB सर्वांगसम है, या फिर कहना चाहिए कि BC के बराबर है। उन्होंने कागज को इस प्रकार मोड़ा कि BD AC के लंबवत हो। लेकिन अगर मैं कोण A और कोण C की तुलना करता हूं तो आप कोण A और कोण C को सर्वांगसम कैसे दिखाएँगे? अकबर ने पूछा। बीरबल ने समझाया, समद्विबाहु त्रिभुजों में कम से कम दो सर्वांग सम कोण होते हैं। यदि मैं रेखा BD के साथ साथ मोड़ते हुए कोण A और कोण C की तुलना करूं तो आप देखेंगे कि समान लंबाई की दो भुजाएँ के सम्मुख कोण सर्वांगसम है। एक त्रिभुज के कोणों के समद्विभाजक के प्रतिच्छेदन के बारे में आप क्या कहेंगे? अकबर ने पूछा। इसे समझाने के लिए बीरबल पहले दिए गए त्रिभुज के प्रत्येक कोणों के समद्विभाजक को मोड़ते हैं। फिर उन्होंने समझाया कि एक समद्विबाहु त्रिभुज ABC के तीन कोणों के कोण समद्विभाजक का प्रतिच्छेदन बिंदु अंतःकेंद्र है, जिसे आई द्वारा निरूपित किया गया है। अकबर प्रभावित तो हुए, लेकिन वो बीरबल को अभी और परखना चाहते थे। तो उन्होंने बीरबल से पूछा, आप त्रिभुज के किनारों पर लंबवत समद्विभाजक के प्रतिच्छेदन को कैसे दिखाएँगे? बीरबल एक बार फिर से कागज़ को मोड़ते हैं ताकि दिए गए न्यून कोण त्रिभुज के प्रत्येक पक्ष के लंबवत समद्विभाजक बना सकें। फिर उन्होंने उस बिंदु से त्रिभुज के प्रत्येक शीर्ष तक रेखाओं को मोड़ा। अकबर ने बीरबल से पूछा, इन रेखाओं के प्रतिच्छेदन का उभयनिष्ठ बिंदु क्या कहलाता है? बीरबल ने समझाया कि त्रिभुज की भुजाओं के तीनों लंबवत समद्विभाजक जिस एक बिंदु पर मिलते हैं, उसे परिकेंद्र कहा जाता है। फिर बीरबल ने यह भी कहा कि मैं आपको इन प्रतिच्छेदन रेखाओं का उभयनिष्ठ बिंदु भी दिखाता हूँ। इस न्यूनकोण त्रिभुज में बिंदु N वह प्रतिच्छेदन बिंदु है, जिसे परिकेंद्र कहा जाता है, क्योंकि रेखाएँ AF, CE और BD इस बिंदु पर परस्पर एक दूसरे को काटती हैं। अब अकबर ने पूछा, प्रतिच्छेदी रेखाएँ सरल लगती हैं, आप त्रिभुज की मध्यिकाओं पर प्रतिच्छेदन कैसे बनाएँगे? बीरबल ने कहा, मैं आपको समझाता हूँ। उन्होंने सबसे पहले दिए गए त्रिभुज की तीनों भुजाओं को समद्विभाजित किया और उसके बाद प्रत्येक रेखा के मध्य बिंदु से रेखाओं को विपरीत शीर्ष पर मोड़ दिया। और इन रेखाओं के प्रतिच्छेदन का उभयनिष्ठ बिंदु क्या कहलाता है? अकबर ने पूछा।
बीरबल ने समझाया, त्रिभुज की तीनों माध्यिकाएँ जिस बिंदु पर परस्पर एक दूसरे को काटती हैं, उसे त्रिभुज का केंद्रक कहते हैं। इसे तीनों मध्यिकाओं के प्रतिच्छेदन बिंदु के रूप में भी परिभाषित किया जाता है। इस त्रिभुज में बिंदु G त्रिभुज का केंद्रक है, क्योंकि सभी रेखाएँ इस बिंदु पर परस्पर एक दूसरे को काटती हैं। और त्रिभुज की ऊंचाइयों के प्रतिच्छेदन के बारे में आप क्या कहेंगे? अकबर ने उत्सुकता से पूछा। बीरबल ने दिए गए कागज़ के टुकड़े के माध्यम से दिए गए त्रिकोण की प्रत्येक भुजा की टाइल ऊंचाई को मोड़ना शुरू किया और कहा कि बिंदु P त्रिभुज की टाइल ऊंचाई का प्रतिच्छेदन बिंदु है। अकबर ने फिर से पूछा, अच्छा बताओ कि टाइल ऊंचाई के प्रतिच्छेदन बिंदु को क्या कहा जाता है? एक ही बिंदु जिस पर तीन ऊंचाइयाँ प्रतिच्छेदन करती हैं, उसे त्रिभुज का लंब केंद्र कहा जाता है। हम प्रभावित हुए बीरबल, आपने इस पहेली में सन्निहित सभी सवालों के सही जवाब दिए हैं। मुझे आशा है कि आप मेरी आखिरी पहेली का भी सही जवाब देंगे और मुझसे इनाम प्राप्त करेंगे। क्या बीरबल अकबर की आखिरी पहेली का जवाब दे पाए और बीरबल जो चाहते थे क्या वो प्राप्त कर पाए? यह जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए।